दोस्तों, बुलाती है मगर जाने का नहीं। जैसे जैसे शाम ढलती है वो आपको अपनी तरफ बुलाती है। बोला एक बार चखले तेरी जिंदगी जो है वो जन्नत बन जाएगी, लेकिन वही है कि जाने का नहीं है। आज हम लोग बात करने वाले हैं रिचा अनिरुद्ध, जिन्होंने बहुत बड़ी शख्सियतों का बहुत सारे इंटरव्यूज किए हैं, बहुत सारी स्टोरीज को कवर किया है, लेकिन आज हम लोग उन्हीं की स्टोरी कवर करने वाले हैं। उनके भाई हैं यश बादल, लेकिन यश बादल की स्टोरी मैं कवर करूं उससे पहले मैं बता देना चाहता हूं कि रिचा अनिरुद्ध जो कि अपने जीवन के अंदर बहुत सफल हैं, बहुत कामयाब हैं और उन्होंने जिंदगी लाइव कई सेशंस चलाए हैं और उन्होंने बहुत सारी स्टोरीज कवर की हैं। लेकिन कई बार क्या होता है कि जो दूसरों को समझाने वाला होता है, मोटिवेट करने वाला होता है, जब वो खुद डिप्रेशन के अंदर चला जाता है तो उसको कोई समझाने वाला नहीं होता है। जैसे संदीप माहेश्वरी की हम लोग बहुत सारी कहानियां सुनते हैं, उन्होंने भी अपनी एक स्टोरी जो है वो शेयर की थी कि 2020 में जब पेंडेमिक का टाइम आया था उस समय मैं डिप्रेशन के अंदर चला गया था, जबकि खुद मोटिवेशनल स्पीकर है। तो ऐसी बहुत सारी कहानियां आज हम लोग अपने इर्द गिर्द देखते हैं। आज हम लोग बात करते हैं यश बादल की। ये जो फोटो आप लोग देख रहे हैं, इस फोटो को देखकर, इस पिक्चर को देखकर आप लोग को लग रहा होगा कि ये व्यक्ति कहीं ना कहीं इसकी एज जो है वो 40 के आसपास इसकी एज होगी। और इसमें अगली पिक्चर अगर हम लोग देखें तो इसको देखकर लग रहा होगा कि इस व्यक्ति की उम्र जो है वो लगभग 21 साल हो, होगी। लेकिन जस्ट इसके रिवर्स है, ये जो अभी व्यक्ति है ये अभी 21 साल का है और ये जो व्यक्ति है ये अभी 40 साल का है। तो ऐसा परिवर्तन क्यों आया, उसके बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं। तो यश बादल जो कि रिचा अनिरुद्ध के छोटे भाई हैं, उनकी कहानी मैं आज आप लोगों के सामने रखूंगा। मैंने पहले भी इस स्टोरी को कवर किया है, बहुत जबरदस्त ये स्टोरी है और किसी दूसरे की जिंदगी से हम लोग ये सीख सकते हैं कि हम अपनी जिंदगी के अंदर वो गलतियां ना करें। शुरुआत करते हैं। रिचा अनिरुद्ध के ये जो भाई हैं वो बेसिकली जब टेंथ क्लास के अंदर थे, दसवीं क्लास के अंदर थे, तब से ही इन्होंने नशा करना शुरू कर दिया था। इलेवेंथ क्लास के अंदर जो प्रैक्टिकल्स होते हैं उन प्रैक्टिकल्स के अंदर इनको पास होना जरूरी था। अब उन प्रैक्टिकल्स में पास होने के लिए ये अपने सीनियर्स की मदद ले रहे थे और सीनियर्स ये कह रहे थे कि भाई मैं, हम जो है वो तेरे को पूरी हेल्प करेंगे, लेकिन तू एक काम कर, एक बियर की बॉटल हम जहां बताएं वहां पर लेकर आनी है। वो जो तीन सीनियर्स थे उन्होंने बियर की बॉटल यश से मंगवाई और फिर उसके बाद में उस बॉटल को कंज्यूम किया। यही शुरुआत जो है वो मानी जाती है। उस समय यश ने उस समय नहीं पी थी, लेकिन उन तीनों को यह डर था कि कहीं ना कहीं बाहर जाकर यह हमारी बात पूरी स्कूल के अंदर फैला देगा तो फिर यश को इमोशनली वो टॉर्चर करने लगे कि भाई एक काम कर, तू भी हमारे साथ में पी ले, अगर तो खुद भी पी लेगा तो हमारी बात बाहर जाकर नहीं कह पाएगा, ऐसा उनका मानना था। और वहीं से फिर शुरुआत हो जाती है। पहली बार जो है वो चख डाली और उसके बाद में धीरे धीरे फिर इसकी शुरुआत हो गई। टेंथ क्लास के बाद में फिर इलेवेंथ क्लास के अंदर पहुँचे और फिर ट्वेल्थ क्लास के अंदर पहुँचे। ट्वेल्थ क्लास के अंदर एक बच्चा जो कि एग्ज़ाम देने के लिए जाता है ट्वेल्थ बोर्ड के और उस समय भी वो ड्रिंक करके जाता है, तो क्या वो एग्ज़ाम में परफॉर्म कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। लेकिन वो यश जो है वो उस समय फेल हो जाते हैं ट्वेल्थ के बोर्ड्स के अंदर। उसके बाद में वापस से उन्होंने एग्ज़ाम दिया, लेकिन इस बार थोड़ी सी तैयारी अच्छी थी, थोड़ा सा समझा और 71 परसेंट स्कोर किया ट्वेल्थ क्लास के अंदर। मतलब एक समझ की ही तो बात थी, जहाँ पर नहीं समझ रहे थे वहाँ पर फेल हो, हो रहे थे और जहाँ पर समझ रहे हैं वहाँ पर पास हो रहे हैं 71 परसेंट के साथ में। जैसे ही ट्वेल्थ क्लास को पास करते हैं उसके बाद में इनके पिता जो कि एक पेशे से डॉक्टर हैं और पूरे आसपास के इलाकों के अंदर झांसी के ही रहने वाले हैं, सभी लोग इनको जानते थे। झांसी के बारे में एक छोटा सा पॉइंट मैं आप लोग को बता दूँ कि भारत में अगर आप पूर्व से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण की तरफ़ जाएँगे तो जहाँ पर ये दोनों लाइन आपस में क्रॉस करती हैं, काटती हैं एक दूसरे को, वो झांसी वाला पॉइंट ही होता है और झांसी से ही बिलोंग करते हैं यश। तो जैसे ही इनके पिता ने ये डिसाइड किया कि मुझे अब इनको फिजियोथेरेपी करवानी चाहिए और फिजियोथेरेपी करवाने के लिए इन्होंने यश को इंदौर भेज दिया। इंदौर में जाने के बाद फ़र्स्ट ईयर के अंदर इनको जाने के बाद लगा कि बेशक ज़िंदगी तो यहीं पर है, यहीं पर आकर मुझे फ्रीडम मिली है। और जब ये फ़र्स्ट ईयर के अंदर थे तो एग्ज़ाम देने के लिए ये ड्रिंक करके गए और उसका नुकसान ये हुआ कि जो फ़र्स्ट सेम के अंदर नौ सब्जेक्ट होती है, नौ की नौ सब्जेक्ट में बैक लग गई। और नौ सब्जेक्ट में बैक लगने के बाद अगले साल इनको लगा कि यार इस बार वापस से बैक लग सकती है। फिर इन्होंने जो इंदौर की फिजियोथेरेपी की जो कॉलेज थी उसको छोड़ दिया और छोड़कर कानपुर के अंदर एक दोस्त के यहाँ पर चले गए। लेकिन शराबी का कोई दोस्त नहीं होता है। जब स्कूल टाइम में थे तो उन शराबियों ने, तीनों जो सीनियर्स थे उन्होंने यश को इस दलदल के अंदर देखेला। तो अब खुद जो है उस दलदल के अंदर है और कानपुर के अंदर एक दोस्त से मिलने गए हैं तो दोस्त ने भी साथ देने से इनकार कर दिया कि शराबी का कोई भी, आज देखिए आपके पास में भी अगर कोई शराबी दोस्त है तो आप क्या सोचेंगे उसके बारे में कि यार एक जो संगत होती है वही तो अगर बेकार होगी तो वो पूरा का पूरा खेल बिगाड़ सकती है। तो यश के साथ में ऐसा हुआ कि दोस्त ने रखने से इनकार कर दिया। वापस ये घर पे आते हैं और घर पे आने के बाद फैमिली से डिस्कस करते हैं और डिस्कस करने पर डिसाइड होता है कि वापस से फिजियोथेरेपी के लिए जाएँगे। लेकिन अब तक मैंने आप लोग को यह नहीं बताया है कि आखिरकार फैमिली को ये पता कैसे लगा कि ये ड्रिंक करना शुरू कर चुके हैं। एक बार इनकी पूरी फैमिली बाहर गई हुई थी, और बाहर जब गई हुई थी तो फिर ये घर पे अकेले रहते हैं और उस समय इनके पास में कुछ फोटोग्राफ्स थे और फोटोग्राफ्स को ये डाइनिंग रूम में बैठकर वहां पर जलाना शुरू करते हैं और उसी समय इनके जो पेरेंट्स थे वो घर में एंट्री करते हैं और उस समय ये ड्रिंक किए हुए थे, तो फैमिली को पता लग जाता कि इसने ड्रिंक करना शुरू कर दिया स्कूल टाइम के अंदर ही। तो वापस आते हैं हम लोग कि जब ये लखनऊ कानपुर से अपने दोस्त के यहां से वापस लौट चुके हैं झांसी के अंदर, और फिर वहां पर आने के बाद डिसाइड होता है, इनके पिता डिसाइड करते हैं कि मेरा एक दोस्त जो है वो पास ही के एक कॉलेज के अंदर प्रोफेसर है, फिजियोथेरेपी की ही वो कॉलेज थी, और वहां पर ये फिजियोथेरेपी वापस करने के लिए चले गए। लेकिन फिर से वही हाल होना था कि जैसे एग्जाम्स आए फिर से ड्रिंक करके उस एग्जाम के अंदर बैठ गए और ड्रिंक करने के बाद फिर से फेल हो गए और फिर से वो फिजियोथेरेपी की जो इनकी डिग्री चल रही थी वो छूट गई। इसके बाद में फिर से वापस से घर पे आते हैं और घर पे आने के बाद डिस्कस होता है कि इनकी जो सिस्टर है वो नोएडा के अंदर रहती है, उनके पास में ये रहेंगे और वहां पर रहकर ये जॉब करेंगे, चाहे जैसे करस्पॉन्डेंस से कैसे भी करके ये पढ़ाई भी करेंगे, जॉब भी करेंगे। और वहां पर जाने के बाद इन्होंने बीपीओ के अंदर बिजनेस प्रोसेसिंग आउटपुट जो होता है वहां पर इंटरव्यू दिया और इंटरव्यू के अंदर ये सिलेक्ट हुए और जॉब करना शुरू कर दिया। जॉब से जो भी पैसा मिलता उसको वापस से इन्होंने ड्रिंक करने के अंदर खर्च कर दिया। शुरुआत में इन्होंने, यानी कि जब ये सिस्टर के पास में शिफ्ट हुए तो उस समय इन्होंने थोड़ा सा ब्रेक दिया कि मुझे अब शराब नहीं पीनी है, थोड़ा सा छोड़ भी दिया था इन्होंने। लेकिन फिर वापस से जैसे पैसा हाथ में आया खुद की जॉब से, इन्होंने ड्रिंक करना शुरू कर दिया। इनके द्वारा एक कहानी कही गई, बोला एक बार मेरे पास में बिल्कुल भी पैसा नहीं था, जीरो मनी था, एक रुपया जेब में नहीं था, लेकिन मुझे क्रेविंग्स आ रही थी कि मैं अब वापस से ड्रिंक करूंगा, क्योंकि अंदर से तड़प आती है कि मुझे अब तो पीना ही पीना है। तो ये जो दारू का ठेका होता है, शराब का ठेका होता है, वहां पर उसके बाहर ये बैठ गए कि कोई भी आएगा इसको, इनको भीख के अंदर चाहे पैसे देके जाए, चाहे कैसे भी पैसे मिले, मुझे आज ड्रिंक करनी ही करनी है। तो एज ए भिखारी के तौर पर ये उस शॉप के बाहर बैठ गए कि कोई भी आएगा मुझे कम से कम सौ दो सौ रुपए तो मिल ही जाएंगे। तो उस समय इनको उस समय कोई पैसा मिला नहीं और ये उस समय ड्रिंक नहीं कर पाए। लेकिन उस समय बैठे हुए सोच रहे थे कि यार मैं एक डॉक्टर का बेटा हूं, मैं आज इस हालत में पहुंच गया कि मुझे आज भीख मांगनी पड़ रही है। उसके बाद में इन्होंने कहा कि इनका जन्मदिन जो आता है वो आता है 27 जून को, 27 जून को आता है। लेकिन 27 जून 2002 को जब ये अपना खुद का बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे थे, घर पे आ, कोई था नहीं, इन्होंने डिसाइड किया कि मैं अब खुद की जान जो है वो दे दूंगा।
ड्रिंक की और बोला कि आधी बोतल जो है वो मैंने पी ली थी और खुद को सुसाइड के उस टेबल के ऊपर चढ़ा लिया था। लेकिन क्या हुआ कि वो रस्सी टूट गई, है ना? कहते कि जब आपको कुछ करना होता है तो भगवान आपका साथ देता है। तो भगवान को इनको ज़िंदा रखना था, रस्सी टूटी, लेकिन टूटने के बाद बोला, ठीक है, अब आधी बोतल बची है, उसको भी पी लेते हैं, आधी बोतल और पी ली। फिर ये ये सोचा मन में कि यार मेरे जो दोस्त हैं, कलीग्स हैं, वो आज सीईओ बने हुए हैं बड़ी बड़ी कंपनीज़ के अंदर, कहीं ना कहीं वो आज सेटल्ड है तो मुझे भी कुछ करना चाहिए। तो कहते हैं कि अंदर से जब मोटिवेशन आता है, जब इंसान खुद ये सोचता है कि मुझे क्विट करना है तो फिर वो क्विट करने के बारे में सोचने लग जाता है। आगे और बढ़ते हैं हम लोग, लेकिन उससे पहले कि आप लोग हमारे इस कोर्स के साथ में ज़रूर जुड़िए। 31 लेसन्स मैं आप लोगों को बताऊँगा। वैसे तो जिसको भी अल्कोहल का एडिक्शन है, थोड़ी बहुत भी अगर लेता है, या फिर हो सकता है कि वो जीवन में आगे ले सकता है, क्योंकि कंडीशंस कोई पता नहीं है, तो वो हमारे इस कोर्स के साथ में ज़रूर जुड़े। मैं बहुत अच्छा आपकी लाइफ के अंदर एड ऑन करूँगा। अल्कोहल कूपन कोड यूज़ करके आप लोग 50 परसेंट फ्लैट और 30 परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट के अंदर आप लोग इस कोर्स के साथ में जुड़ सकते हैं। मैं आप लोग को 31 टेक्निक्स बताऊँगा और 31 रियल लाइफ स्टोरीज बताऊँगा। जैसे आज मैं बता रहा हूँ, वैसे हम लोग डेली बात करेंगे। चैलेंजेस, इंपैक्ट शॉर्ट्स में दूँगा, पाँच पॉडकास्ट में आप लोग के लिए लेकर आऊँगा जो उसकी साइकोलॉजिस्ट और डॉक्टर के साथ में रहेंगे, जिस जिनसे आप लोग रूबरू बातचीत कर पाएँगे कि आखिरकार प्रॉब्लम का है क्या है। इसके साथ में आप लोग जरूर जुड़िएगा। इससे पहले हम लोग 75 डेज का हार्ड चैलेंज लेकर आ चुके हैं कि पोर्नोग्राफी से कैसे दूर रहें। इसमें आप लोग coupon code study glows use करके आप लोग इसके साथ में जरूर जुड़िएगा। तो ये दो चैलेंज अब तक हमारे हैं। आप इन चैलेंज को एक्सेप्ट करके अपने जीवन के अंदर बहुत कुछ एड ऑन कर सकते हैं। ये यश बादल की वाइफ है। इनका यह कहना है कि मैं अपने पीहर के अंदर इस बात को बताने से भी इनकार करती थी कि मेरे जो हस्बैंड है वो ड्रिंक करते हैं, और बहुत इन्होंने रोके अपनी स्टोरी बताई है कि मुझे मारा पीटा, लेकिन फिर भी मैंने उस चीज को सहा क्योंकि मुझे ये पता था कि एक ना एक दिन जो है वो सूरज जरूर उगेगा और ये जरूर बदल जाएँगे, और हुआ भी फिर वैसा ही। तो इन्होंने भी पूरा साथ दिया रिकवर करने के अंदर। लेकिन बात करेंगे हम लोग रिचा अनिरुद्ध की। रिचा अनिरुद्ध का यह कहना था कि मैं जब चार महीने की प्रेग्नेंट थी तो मैंने अपने भाई का पीछा किया कि कहाँ पर वो जा रहा है, क्या कर रहा है, किसके साथ में वो ड्रिंक कर रहा है, तो ये मैंने पीछा किया उसका। लेकिन मेरे भाई को यह पता था कि मैं उसका पीछा कर रही हूँ। उसको शर्म तो आती थी लेकिन वो कुछ कर नहीं पाता था, क्योंकि उसकी वो तड़प जो है वो कभी भी वो निकल ही नहीं पा रही थी, क्योंकि इंसान जब तक खुद डिसाइड नहीं करता है उसे बाहर नहीं निकल पाता है। उसके बाद में यश का यह कहना है, जॉश टॉक पे उनका खुद का इंटरव्यू भी है, कि मैंने उस समय फिर ये डिसाइड किया कि मुझे नहीं पीना है। मुझे बहुत रिहैब के लिए भी कहा गया कि भाई रिहैब के अंदर चले जाइए, लेकिन फिर मैंने खुद ने डिसाइड किया कि मैं अब इसको क्विट कर दूँगा। और जो इंसान खुद डिसाइड करता है कि मुझे क्विट करना है तो फिर वो इससे बाहर चला जाता है, क्योंकि अब उनको ये लगने लगा था कि मेरे जो साथी हैं वो बहुत आगे पहुँच रहे हैं, मैं बहुत पीछे रह गया हूँ। तब इनको लगता है कि मुझे अब क्विट कर देना चाहिए। और धीरे धीरे इन्होंने इस चीज की प्रैक्टिस की और एक दिन, दो दिन, तीन दिन, एक सप्ताह, एक महीना, छह महीने, एक साल होते होते इन्होंने पूरी तरीके से क्विट कर दिया। और जिस समय इन्होंने एक्सरसाइज वगैरह का सबका सहारा लिया तो फिर इनकी बॉडी ट्रांसफॉर्म हुई। जो पहले 40 साल के दिखते थे अब वो 21 साल के दिखने लग गए। तो इन्होंने जब एक्सरसाइज की, वो जो जील थी, वो जो तड़प थी, वो इनके अंदर से बाहर निकली, क्योंकि खुद चाहते थे कि मैं अब इससे बाहर निकलना चाहता हूँ। तो बेसिकली आज बहुत अच्छे मेंटर हैं ये और ऐसे लोगों के लिए काम करते हैं जो कि ड्रिंक वगैरह करते हैं। ठीक है, तो मैं चाहूँगा आप लोगों को कि आप लोग अल्कोहल को बिल्कुल ना कह दीजिए, बहुत बड़ा नो कहना है। और अगर आप वाकई में आप इस एडिक्शन से बाहर निकलना चाहते हैं या आपको लगता है कि आप आगे जाके इस एडिक्शन में फंस सकते हैं, तो आप हमारे इस चैलेंज के साथ में जरूर जुड़िएगा। 31 डेज का ये चैलेंज है। ऑलरेडी हम लोग 75 डेज का चैलेंज ला चुके थे, इसके बाद में 35 डेज, 31 डेज का चैलेंज है, इसके बाद में 100 डेज का चैलेंज आएगा जो कि सबसे बड़ा रहेगा। लेकिन मैं आपके जीवन के अंदर जरूर कुछ एड ऑन करूँगा, मुझे एक बार मौका जरूर दीजिएगा। आप coupon code study glows use करके 75 डेज हार्ड चैलेंज के साथ में भी जुड़ सकते हैं, जो कि पोर्नोग्राफी के एडिक्शन को बिल्कुल बंद कर देगा, क्योंकि आपकी कंसंट्रेशन फोकस के धज्जियाँ उड़ चुकी हैं। अब आपको इससे बाहर निकलना ही पड़ेगा, क्योंकि आप करियर को सेट करना चाहते हैं, आप किसी एग्जाम को क्लियर करना चाहते हैं, आप बिजनेस के अंदर अच्छा करना चाहते हैं, तो आपको बहुत अच्छे कंसंट्रेशन फोकस की जरूरत पड़ेगी। और देखिए, दुनिया के अंदर कोई भी व्यक्ति साथ नहीं देता है। ये सब दिलासे हैं कि मैं तेरे लिए ये कर दूँगा, मैं तेरे लिए वो कर दूँगा, खुद को ही कुछ करना पड़ता है। और एक कहावत भी है कि आप मरे ही परले होती है, मतलब जब इंसान खुद कोई काम करता है तभी वो संभव हो पाता है, अन्यथा ये दिलासे दिलासे ही बनकर रह जाते हैं। तो दूसरों के कंधे पर बंदूक रखकर गोली चलाना छोड़ दीजिए, अब खुद पर विश्वास रखिए, खुद के कंधों पर विश्वास रखिए और आप हमारे इस चैनल के साथ में जरूर जुड़िए। अगर आपका कोई प्रश्न हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आप चैलेंज एक्सेप्ट करते हैं तो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।